नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Elite Academy में। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग करने वाले हैं <clears throat> relation and function से आने वाले इंपोर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन, जो हमारे आने वाले यूपीएससी का जो UPPCS का जो GIC एग्जाम होने वाला है, asharam paddhti का मेंस एग्जाम होने वाला है, उसमें जो क्वेश्चंस आएंगे हम उनको डिटेल में करेंगे। ये वो क्वेश्चन है जो अधिकतर एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे यूपी टीजीटी पीजीटी हुआ, केवीएस टीजीटी पीजीटी, डीएसएसबी, इनमें जो क्वेश्चन अधिकतर पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावना है, हम उन क्वेश्चन पर डिटेल से डिस्कशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, जो लास्ट क्लास थी, जो इससे पहली क्लास थी, उसमें हमने सभी relation and function में आने वाले सभी कंसेप्ट को डिटेल में समझा था। वहां पे यदि आपने वो लास्ट वीडियो नहीं देखा तो प्लीज एक बार देख लीजिएगा, वहां पे जितने भी कंसेप्ट है relation and function के हमने वहां पे डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पर हम केवल क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे और उसके पैटर्न पर डिस्कस करेंगे। चलिए आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, इफ एफ एक्स इक्वल दिया गया है cos square x upon one plus sine square x, then the value of, then the value of, value of f pi by four minus f dash, इसको यहां पे लिख देते हैं f pi by four minus three f pi by four. आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अब देखिएगा यहाँ पे आपको एफ एक्स दिया गया है और इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो चलिए सबसे पहले हम एफ पाई बाई फोर निकालते हैं। देखिए इसमें होता क्या है, जो यहाँ पे आपको x के स्थान पर जो भी वैल्यू दी गई होगी आपको वो राइट साइड में फंक्शन में रखनी होती है। तो हम जैसे यहाँ पे f पाई बाई फोर निकालेंगे तो हमको x के स्थान पर पाई बाई फोर रखना है, तो ये आ जाएगा कोस पाई बाई फोर का होल स्क्वायर अपॉन में one plus sine pi by four का होल स्क्वायर। चलिए जी, कोस पाई बाई फोर यानी कि cos forty five, cos pi by four की वैल्यू होती है one by root two, one by root two का स्क्वायर करेंगे और डिवाइड में one plus one by root two का स्क्वायर। ठीक है, तो ये कुल मिला के सॉल्यूशन कितना आ जाएगा, one by two अपॉन में one plus one by two. इसका हम सॉल्यूशन करेंगे तो ये आ जाएगा one by two upon three by two, two से two cancel, one upon three. ये वैल्यू आई है अभी केवल पाई बाई फोर की, लेकिन उसके साथ माइनस करना है three f dash. F dash का मतलब होता है डिफरेंशिएशन। देखिए यहाँ पे ये एफ डैश लगा हुआ है, आप सब लोग जानते होंगे इसका मतलब होता है डिफरेंशिएशन। यदि एफ डबल डैश लगा हुआ है तो इसका मतलब दो बार डिफरेंशिएशन। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इसका क्या निकालना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन निकालना पड़ेगा। चलिए जी, सबसे पहले हम एफ डैश एक्स निकाले तो यहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा डिवीजन मेथड। डिवीजन मेथड क्या होता है, डिवीजन मेथड में एक बार यहाँ पे आपको रिवाइज करा दूं डिवीजन मेथड होता क्या है। देखिएगा, यदि आपको डी बाई डी एक्स निकालना है किसका, f x upon g x division method से, तो यह आता है g x into f dash x minus f dash x f x into g dash x और डिवाइड में जी एक्स का होल स्क्वायर। तो ये होता है डिवीजन मेथड। हमें यहाँ पे ये ही अप्लाई करना है। तो जब आप इसको अप्लाई करोगे तो क्या आएगा, देखो one plus sine x same, one plus sine square x same रहेगा, और जो ऊपर है ये है कोस स्क्वायर एक्स। तो कोस स्क्वायर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, two cos x into sine x minus जो न्यूमरेटर होता है वो सेम रहेगा और जो डिनोमिनेटर होगा उसका डिफरेंशिएशन। देखिए वन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है, और साइन स्क्वायर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, two sine x into cos x. देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे माइनस भी आएगा क्योंकि जो कोस एक्स का होता है वो माइनस साइन एक्स होता है। कोस एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वो क्या होता है, माइनस साइन एक्स। तो इसकी वजह से क्या आ जाएगा, यहाँ पे माइनस आ जाएगा। और डिवाइड में क्या रहेगा, डिवाइड में रहेगा one plus sine square x का होल स्क्वायर। ठीक है, चलिए जी, अब आपको यहाँ पे ये, ये एफ डैश एक्स आया है, तो जब एफ डैश एक्स ये आ गया तो अब आपको निकालना है f dash pi by four. तो इसमें जहां पर भी आपको एक्स दिखाई देगा वहां पे आप क्या रख दोगे, पाई बाई फोर। तो जैसे यहाँ पे रखोगे one minus sine square pi by four, तो साइन पाई बाई फोर की वैल्यू क्या होती है, देखो यहाँ पे मैं थोड़ा सा शॉर्टली करूंगा क्योंकि ये सब चीजें आप लोग जानते हैं। ठीक है, तो चलिए हम एक बार रख ही लेते हैं। यहाँ पे one plus sine pi by four और नेक्स्ट में जहां पर भी एक्स है आप वहां पे क्या रखोगे, sine pi by four cos pi by four minus cos square pi by four और ये हो जाएगा two sine pi by four cos pi by four. बात क्लियर?
डिवाइड में आ जाएगा क्या, one plus sine square pi by four. चलिए जी, यहां तक क्लियर है। तो आगे क्या होगा इसमें, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्या है, F dash pi by four equal जो आएगा वो one plus sine pi by four की वैल्यू होती है one by two, one by root two का स्क्वायर। नेक्स्ट में क्या आएगा, one two into one by root two into one by root two minus का, ठीक है, minus cos pi by four की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू का स्क्वायर आएगा और यहाँ पे आएगा two into one by root two into one by root two. Divide में जब आप रखोगे तो डिवाइड में क्या आएगा, one plus one by root two का स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है। चलिए जी, जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये हो जाएगा one plus one by two minus one minus one by two और वन, ठीक है। डिवाइड में कितना आ जाएगा, one plus one by two का होल स्क्वायर। तो आप यहाँ पे देखोगे हमने इसका इस यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे minus one minus one by two और ये आ जाएगा माइनस वन बाई टू, ठीक है। तो कुल मिलाकर कितना आ जाएगा, minus one by two minus one by two minus one और माइनस वन माइनस टू, और नीचे आ जाएगा क्या, नीचे आएगा टू और one three, three by two का होल स्क्वायर। तो कुल मिला के ऊपर आया minus two upon nine by four. तो आप इसको ऊपर ले जाओगे तो माइनस एट बाई नाइन, ये वैल्यू आई है F dash pi by four की। देखो आपको निकालना क्या था, यहाँ पे देखेगा आपको निकालना pi by four minus three pi three F dash pi by four. तो जब आप इसको निकालोगे तो क्या आएगा, आपको निकालना है F pi by four minus three F dash pi by four. तो आप यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कीजिएगा, इसकी वैल्यू क्या आई थी निकल कर, इसकी वैल्यू आई थी यहाँ पे देखेगा एक बार वन बाई थ्री, इसकी वैल्यू थी वन बाई थ्री। चलिए जी हम इसकी वैल्यू रख लेते हैं क्या, one by three minus minus eight by three, eight by nine sorry, और इंटू में थ्री, ठीक है। चलिए जी ये आ जाएगा one by three minus minus plus three into nine by eight by nine, इससे जाएगा थ्री बार, तो ये आ जाएगा one by three plus eight by three, total nine by three equal three. तो आपका आंसर क्या आएगा, थ्री। बात समझ आई? चलिए जी देखिएगा आपको जो यूपी GIC और asharam paddhti वाले में जो मेंस पेपर होगा वो आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, तो आपको ये सॉल्यूशन वहां पे दिखाना पड़ेगा करके, ठीक है ना। आपका आंसर से काम नहीं चलेगा कि आप आंसर पर क्या पहुंचे, ये सभी सॉल्यूशन आपको वहां पे दिखाना होगा, ठीक है।
चलिए, उम्मीद है ये आपको सब आता है, अच्छी सी बात है, रिवीजन अच्छे से होगा, ठीक है, उम्मीद है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुआ होगा। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन को, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू ये है, if f dash x equal है जी एक्स के and g dash x equal है एफ एक्स स्क्वायर के, ठीक है, तो देन आपको जो फाइंड करना है वो करना है एफ डैश एक्स स्क्वायर, आपको ये फाइंड करना है, ठीक है, आपको फाइंड करना है f double dash x square. चलिए जी, देखिए आप यहाँ पे पहले एफ डैश क्या दिया गया है आपको, जो एफ डैश एक्स है ये आपको दिया गया है जी एक्स, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जी एक्स, आपको यहाँ पे डबल डैश निकालना है, तो सीधी सी बात है differentiation with respect to x on both side. यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, differentiation, differentiation with respect to x on both side. तो इसका मतलब यहाँ पे, अ, बाय गिवन, देखो ये सब चीजें आपका जब पेपर डिस्क्रिप्टिव होगा तो यह सब चीजें आपको लिखनी है, ठीक है। चलिए जी, by given this differentiation with respect to x square we get f double dash x equal क्या आ जाएगा, जी डैश एक्स, बट आपको जी डैश एक्स की वैल्यू क्या दी गई है, but g dash x equal दिया गया है एफ डबल एक्स स्क्वायर, ठीक है। This implies f double dash x क्या आ जाएगा, एफ एक्स स्क्वायर। नाउ अब हम यहाँ पे एक्स को रिप्लेस करेंगे किसके द्वारा, तो x replacing by, replace by x square. अब हमने यहाँ पे एक्स को एक्स स्क्वायर से रिप्लेस किया तो ये क्या आ जाएगा, f double dash x square equal हो जाएगा एफ एक्स की पावर फोर। ध्यान दीजिएगा आपको यही फाइंड करना था, तो आपका जो डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव मेथड होगा आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर आएगा। बात समझ आई? देखिएगा जो प्री पेपर हुआ वहां पे आपके सब क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव थे, हमने वहां पे शॉर्ट मेथड से इनका डायरेक्ट आंसर निकाला तो वहां पे आंसर हमें सिलेक्ट करना था। लेकिन जब आप पेपर डिस्क्रिप्टिव करोगे तो वहां पे लैंग्वेज वैल्यू रखेगी, आप यहाँ पे क्या लिख रहे हो क्या नहीं लिख रहे हो वो सब चीजें वहां पे मैटर करेगा। तो डिस्क्रिप्टिव में आपको ध्यान रखना है, ये सब चीजें आपको नंबर दिलाएगी। बात क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन है domain, domain of the function, of the function f x equal दिया गया है रूट टू की पावर एक्स माइनस फाइव की पावर एक्स के। अब देखिएगा आपको डोमेन निकालना है, ठीक है, आपको ऑप्शन नहीं मिलेंगे वहां पे, यदि आप डिस्क्रिप्टिव पेपर दे रहे हो वहां पे ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको निकालना होगा। और डोमेन होता क्या है, देखिए यदि आपने लास्ट, लास्ट क्लास देखी हो, जो कंसेप्ट मेथड था, हमने कंसेप्ट जिसमें डिटेल से डिस्कस किया है, वहां पे मैंने बताया था डोमेन क्या होता है, कोडोमेन क्या होता है, रेंज क्या होती है। चलिए यहाँ पे मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। जैसे मान लिया जाए कोई फंक्शन है ए से लेके बी तक, ठीक है, ए टू बी, तो यहाँ पे जो ए होगा इसको आप क्या बोलते हो, डोमेन बोलते हो। बात क्लियर। तो आपको जो ये एफ एक्स दिया गया है इसका डोमेन ही निकालना है। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि जो ये एफ एक्स है, जो ये फंक्शन दिया गया है, ये एक रियल वैल्यूड फंक्शन होना चाहिए। मतलब यहाँ पे आपको इस जब डोमेन निकालते समय ये ध्यान रखना है, आपको x की वैल्यू वो पुट करनी है जिससे ये वैल्यू नेगेटिव ना बने। तो हमेशा क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। तो यहीं पे ही हम यहीं से ही इस कंसेप्ट को लेके चलेंगे। सिंस टू की पावर x माइनस फाइव की power x greater than zero, greater than और इक्वल जीरो होना चाहिए। इसका मतलब है कि टू की पावर x ग्रेटर और इक्वल होना चाहिए x की पावर फाइव के, x की सॉरी फाइव की पावर x के, ठीक है। तो टू की power x greater than equal होना चाहिए x की पावर फाइव के। अब आपको यहां से ऐसा नंबर x का सिलेक्ट करना है कि जो ये टू है ये ग्रेटर हो जाए फाइव से। अब यहां पे थोड़ा सा समझिएगा, देखिए जैसे मैंने टू की पावर वन लिखा तो क्या ये ग्रेटर हो जाएगा फाइव की पावर वन से? नहीं जी, ये गलत हो जाएगा। लेकिन यदि मैंने टू की पावर माइनस वन लिखा, क्या ये ग्रेटर होगा फाइव की पावर माइनस वन से? हाँ जी, ये ग्रेटर होगा। कैसे? यहाँ पे देखिएगा वन अपॉन टू की power one is greater than, sorry is less than one upon five की पावर वन, ठीक है। हाँ जी, ये मतलब जो इसका विपरीत होगा। जैसे हमने यहाँ पे हमें पता है कि फ्रैक्शन में यदि डिनोमिनेटर बड़ा है तो टोटल वैल्यू छोटी होगी, और यदि डिनोमिनेटर छोटा है तो टोटल वैल्यू बड़ी होगी। बात क्लियर है? तो चलिएगा, तो यहीं से देखिएगा, इसको यदि हम उल्टा कर दे यानी कि वन अपॉन टू की पावर एक्स कर दे तो ये हो जाएगा less than one upon five की पावर एक्स। अब आपको यहाँ पे ऐसा नंबर लेना है जिससे ये वैल्यू छोटी रहे, ठीक है, तो मतलब ये वैल्यू बड़ी रहेगी तभी तो ये वैल्यू छोटी आएगी। तो यहाँ पे आप x की वैल्यू क्या लोगे, नेगेटिव लेनी पड़ेगी। क्या लेनी पड़ेगी, नेगेटिव लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको x की वैल्यू हमेशा जीरो से छोटी लेनी है, ठीक है भाई। यदि आप यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू रखोगे तो ये टू जो है, टू की पावर कभी भी बड़ा नहीं हो पाएगा। जैसे आपने टू की पावर टू रखी तो क्या ये बड़ा हो जाएगा फाइव की पावर टू से? नहीं जी। यदि ये एक वैल्यू छोटी होगी, हाँ टू की पावर माइनस टू होगा तो ये वैल्यू छोटी होगी, बड़ी होगी, सॉरी बड़ी होगी फाइव की पावर टू माइनस टू से। बात क्लियर? चलिए जी, तो यहाँ पे आपका जो डोमेन होगा वो क्या आ जाएगा, एक्स लेस देन जीरो, यही आपका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, question number four. Question number four क्या है, ये देखिएगा, उसने दिया गया है इफ एफ एक्स इक्वल दिया गया है x minus one upon x plus two and y equal दिया गया है f inverse x, then find the value of, then find d y by d x. आपको ये फाइंड करना है, ठीक है। देखिए मैंने ये कुछ क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं प्रीवियस पेपर से, तो प्रीवियस पेपर में जो आए हुए क्वेश्चन है उन्हीं को हम डिस्कस कर रहे हैं, साथ साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी डिस्कस करते चलेंगे। चलिए जी, देखिए यहाँ पे एफ एक्स आपको दिया गया है, y जो फंक्शन है वो इनवर्स फंक्शन है एफ, एफ का। तो यहाँ पे हम क्या निकालेंगे, पहले इनवर्स फंक्शन निकालना होगा। इनवर्स फंक्शन निकालने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे आपको लेट करना होगा, let f x equal y के। तो यहाँ से एफ एक्स की वैल्यू पुट कीजिए, put the value, put the value of f x. अब आप एफ एक्स की वैल्यू पुट करोगे तो क्या आ जाएगा, x minus one x plus two equal y. अब देखो आपको यहाँ पे x की वैल्यू निकालनी है y की टर्म में, वो ही उसका क्या हो जाएगा, इनवर्स फंक्शन होगा। तो यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे, क्या आएगा, x minus one equal, y into x plus two y, ठीक है। अब हमने इस वैल्यू को इधर ले आएँगे, वन को उधर ले जाएँगे, x minus x y equal हो जाएगा टू वाई प्लस वन, मतलब यहाँ से x कॉमन आएगा तो ये हो जाएगा one plus two y upon one minus y. ये x की वैल्यू है, तो जो ये x की वैल्यू मैं यहाँ पे रखूँगा तो फंक्शन क्या आ जाएगा, तो y इक्वल आ जाएगा Y equal आएगा one plus two x upon one minus x. बात क्लियर? जो ये एफ इनवर्स एक्स है तो ये जो एफ इनवर्स एक्स फंक्शन आएगा वो ये आएगा जी, ठीक है। ये इनवर्स वैल्यू हुई ना, तो यहाँ से आप लिख सकते हो एफ इनवर्स एक्स इक्वल होगा one plus two x upon one minus x. अब जो ये इनवर्स फंक्शन आया, आपको इसका क्या निकालना है, डिफरेंशिएशन करना है। तो यहाँ पे आप लिखोगे differentiation with respect to x, differentiation with respect to x we get, हमें क्या प्राप्त होगा यहाँ पे, हमें प्राप्त हो जाएगा d y upon d x equal. देखिए ये कैसे होगा, ये डिवीजन मेथड से होगा, ठीक है। जब आप इसको डिवीजन मेथड से करोगे तो क्या आ जाएगा, one minus x same, numerator का वन का जीरो, टू एक्स का two, minus one plus two x same, और नीचे माइनस वन, डिवाइड में क्या आएगा, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। चलिए जी, ऊपर यदि हमने मल्टीप्लाई किया तो two minus two x minus minus plus one plus sorry हाँ प्लस टू एक्स अपॉन में क्या आ जाएगा, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ से इससे ये कैंसिल क्या बचा, three upon one minus x का होल स्क्वायर। यही क्या होगा, यही आपका आंसर होगा। बात क्लियर? चलिए जी, देखो यहाँ पे ये सब चीजें आपको लिखनी है, नोट करनी है, डिस्क्रिप्टिव पेपर देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number five. Question number five देखिएगा, इसने कहा number of R onto function from the set, आपको निकालना क्या है, number of all onto function, function to set, set दिया गया है वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, to itself, to itself. देखिए आपको यहाँ पे क्या दिया गया है, number of all onto function, ठीक है, ऑन सेट इतना। तो यहाँ पे देखेगा, यहाँ पे हम पहले छोटा सा एक कंसेप्ट समझ लेते हैं। क्या यहाँ पे जो onto, onto, into, one one, onto, ये सब चीजें आपको बताई गई थी। तो यहाँ पे आपको कुछ फॉर्मूले याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, ठीक है। इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेगा आपको। चलिए यहाँ पे कुछ फॉर्मूले डिस्कशन कर लेते हैं। देखो इनसे आपको, आप केवीएस टीजीटी पीजीटी दे लीजिए, क्यूपी टीजीटी पीजीटी दे लीजिए, या जहाँ पर भी आप मैथ का पोर्शन, मैथ डिस्क्रिप्टिव पोर्शन आएगा, या मैथ का जहाँ पे भी आपको क्वेश्चन पेपर होगा, टीजीटी पीजीटी एनवीएस केवीएस, ठीक है, सभी में जो ये कंसेप्ट अब बताया जाएगा, यहाँ से आपके दो क्वेश्चन कंपलसरी है, आएँगे आएँगे।
दो क्वेश्चन आपको 100% मिलेंगे, ठीक है। चलिए जी, इस कंसेप्ट को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, मतलब ये फॉर्मूले जो है ये आपको रट लेने हैं, इनसे डायरेक्ट फॉर्मूले पे आपको क्वेश्चन मिलेगा, बिल्कुल डायरेक्ट आपके दो नंबर, दो क्वेश्चन पक्के हैं, ठीक है। चलिए देखिए, ये रिलेटेड है relation and functions से। कहां से? relation and functions से रिलेटेड है। जैसे आप लोगों ने पढ़ा था, जो relation होता है वो क्या होता है, ए से बी होता है। कोई भी relation फंक्शन कब होगा, जब उसका डोमेन केवल और केवल एक इमेज रखेगा। जब हम फंक्शन में पहुंच जाते हैं तो उसके बाद बहुत से कंसेप्ट निकल के आते हैं। क्या कि फंक्शन में फंक्शन ऑन वन वन होगा, या फिर ऑन टू होगा, या फिर मैनी वन होगा, या फिर इन टू होगा, ठीक है, या many one onto one one onto ये होगा। ये सब डिस्कशन हमने लास्ट वीडियो में एक कर रखा है, ठीक है। यदि आपने वो नहीं देखा एक बार वहां पे देख लीजिएगा। यहीं पे हम लोगों ने बताया था क्या कि मान लिया जाए order of A equal N है, मतलब number of element in A क्या है, एन है, तो इसके जो जितने भी सबसेट बन सकते हैं, जो इसके सबसेट बनेंगे वो क्या होता है, तो पावर सेट ऑफ ए का जो ऑर्डर होगा वो होता है टू की पावर एन, ठीक है। यहीं पे हमने डिस्कस किया था कि यदि order of A equal N है, order of B equal M है, तो order of A cross B equal क्या होता है, एन इंटू एम होता है। और यहीं पे हमने डिस्कस क्या किया था, यहीं पे आप देखिएगा कि यदि इसका ऑर्डर m इंटू एन आ गया, मतलब आपको इसका ऑर्डर दिया गया है, इसका ऑर्डर दिया गया है, आपसे पूछा है कि इसमें कितने relation बन सकते हैं। तो देखिएगा relation जो होता है, relation आर जो होता है वो सबसेट होता है ए क्रॉस बी का। तो ए क्रॉस बी के जितने सबसेट बन सकते हैं उतने ही relation बन सकते हैं। तो यहाँ पे नंबर ऑफ relation जो आएगा, नंबर ऑफ relation जो होगा, इसके सबसेट की संख्या मतलब टू की पावर एन इंटू एम होगी। बात क्लियर? चलिए जी, यहां तक आप लोगों ने पढ़ा, ठीक है। अब बात ये है relation की, ठीक है, कि उसमें relation कितने होंगे। चलिए जी, अब हम बात करते हैं कि उसमें फंक्शन कितने होंगे, ठीक है। देखिएगा पहले relation में ही थोड़े से दो तीन फॉर्मूले हैं, उनको नोट कीजिएगा। तो relation क्या होता है, relation के टाइप होते हैं अलग अलग, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, इस टाइप से। तो जो relation है वो रिफ्लेक्सिव relation कितने होंगे, ठीक है। इफ यदि order of A equal N है, इसका ऑर्डर कितना है, एन है, तो देखिएगा इसमें रिफ्लेक्सिव relation कितने होंगे, number of number of reflexive relation, रिफ्लेक्सिव relation ये होगा टू की power n square minus n. N आपको यहाँ पे पुट करना है। ये डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलेंगे, बिल्कुल डायरेक्ट आपको एन की वैल्यू दे देगा, रिफ्लेक्सिव relation की संख्या पूछेगा, या हो सकता है बिल्कुल क्वेश्चन में यही दे एन के, एन की फॉर्म में ही। आपको यहाँ से दो क्वेश्चन, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ सौ परसेंट दो क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। चलिए जी, रिफ्लेक्सिव relation का जो नंबर होगा वो टू की power n square minus n होगा। लेकिन यदि हम बात करें सिमेट्रिक relation की, क्या number of symmetric relation, sorry symmetric, number of symmetric relation, तो नंबर ऑफ सिमेट्रिक relation क्या होता है, इसको देखिएगा। नंबर ऑफ सिमेट्रिक relation होता है टू की power n n plus one by two. बात क्लियर? या आप इसी को ऐसे बोल सकते हो टू की power n square plus n by two, ऐसे भी आ सकता है या फिर ऐसे भी आ सकता है, ठीक है। नोट कीजिएगा, इस स्क्रीनशॉट ले लेना, ये तो नहीं तो वीडियो को पॉज कीजिए और इन सबको नोट करना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्या है, number of, number of anti sorry asymmetric matrix, ठीक है, एसीमेट्रिक relation, जो नंबर ऑफ एसीमेट्रिक relation होता है वो क्या होगा, वो होगा थ्री की power n n minus one by two, और इसी के साथ anti symmetric relation, number of, number of anti symmetric relation, ठीक है। Number of anti symmetric relation क्या होगा, टू की पावर एन इंटू थ्री की power n n minus one by two. तो ये चार फॉर्मूले थे relation के, ठीक है। मैंने पिछले कंसेप्ट को रिलेटेड करते हुए इन सबको फॉर्मूलों को आपको बताया। चलिए जी, अब हम एंट्री कर लेते हैं फंक्शन में, तो फंक्शन कितने हो गए, ठीक है। चलिए देखिए, अभी आपको बताया गया कि यदि ऑर्डर ऑफ ए क्या है, एन है, ठीक है, तो इसके कितने सबसेट हो गए, तो जो सबसेट हो गए वो टू की पावर एन हो गए। और आपको बताया गया था कि जो जितने भी सबसेट होते हैं उनमें एक फाई होता है, एक वो खुद होता है, और इन दोनों को बोला जाता है इम्प्रॉपर सबसेट, इम्प्रॉपर सबसेट। तो यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट, क्या number of proper subset, Proper subset, number of proper subset क्या होगा? देखो इम्प्रॉपर सबसेट में केवल ये दो आएंगे, टोटल सबसेट में टू की पावर एन आएगा। यदि इस टू की पावर एन में से मैंने ये दो सेट निकाल दिए तो क्या बचेगा? प्रॉपर सबसेट। तो ये कितना होगा नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट? टू की पावर एन माइनस टू। बात क्लियर? चलिए यहां तक अभी हमने सेट का पढ़ा, relation क्या होता है, सबसेट क्या होता है। अब हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं फंक्शन पर। फंक्शन कैसे निकालेंगे, उनका डायरेक्ट फॉर्मूला क्या है। देखिए मान लिया जाए कोई फंक्शन आपको दिया गया है ए से लेकर बी तक। यदि आप कहोगे कि यहाँ पे इसका जो नंबर है, इसके जो ऑर्डर है, ऑर्डर ऑफ ए क्या है, एम है। ऑर्डर ऑफ ए क्या, बी क्या है, एन है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे इसका ऑर्डर एम है, इसका ऑर्डर एन है। अब आपसे दो तीन क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाएंगे। क्या? पहला तो ये कि जो फंक्शन होता है इसमें नंबर ऑफ फंक्शन कितने होंगे। बात क्लियर? मैंने पूछा, एक तो डायरेक्ट पूछा जाएगा कि नंबर ऑफ फंक्शन कितने होंगे, तो यहां पे number of function, total number of function क्या होगा? Total number of function, total number of function होगा जो बी के एलिमेंट होंगे उसको हम नीचे रखेंगे और जो ए के एलिमेंट होंगे उसको हम ऊपर रखेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ फंक्शन होगा एन की पावर एम। बात समझ आई? चलिए ठीक है। लेकिन अभी अभी आपको बताया कि टोटल relation क्या होगा, नंबर ऑफ relation होता है टू की पावर एन इंटू एम। हाँ जी, टोटल नंबर ऑफ फंक्शन, इस पे ध्यान दीजिएगा, total number of function N की power M, total relation, total relation क्या होता है टू की पावर एन एम। लेकिन आपको पता है कि every function is a relation but converse is not true. यहां पे एक स्टेटमेंट होता है, वो बहुत जरूरी स्टेटमेंट है, आपको एकदम रट लेना है। क्या? Every function, every function is a relation but converse is not true. ठीक है, इज नॉट ट्रू। चलिए जी, तो मतलब जो relation होगा उनका नंबर ज्यादा होगा। तो यहां पे एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या कि मतलब आपको नंबर ऑफ relation बताना है, नंबर ऑफ relation बताना है जो फंक्शन नहीं हो सकते। तो number of relation, number of relation which is not which is not a function, मतलब ऐसा relation जो फंक्शन नहीं है। तो relation होता कितना है, टू की power m n minus function होता कितना है, एन की पावर एम। बात क्लियर? तो ये सब चीजें डायरेक्ट फॉर्मूले याद रखने हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ हम डिस्कस करते हैं क्या, मैंने आपको बताया डायरेक्ट फंक्शन। अब फंक्शन में भी टाइप होगा कि फंक्शन वन वन होगा या ऑन टू होगा। बात क्लियर? तो यहाँ पे यदि फंक्शन वन वन पूछा गया है, आपसे पूछा number of function of one one function, तो यहाँ पे number of, number of one one function, function, ठीक है जी। तो यहाँ पे number of one one function दो तरीके से होगा, एक तो क्या, एक तो होगा एन पी एम, कब, जब एन की वैल्यू बड़ी होगी एम के। बात क्लियर? ये यहाँ पे क्या है, एफ ए टू बी, जहां पे इसका ऑर्डर क्या है, एन है, इसका ऑर्डर क्या है, एम है। बात क्लियर? तो ये N upon N P M होगा जहां पर एन ग्रेटर देन होता है एम के, और यदि जीरो होगा इफ एन की वैल्यू लेस देन है एम के। तो आपको ये ध्यान देना है जो भी आपको दिया जाएगा, ठीक है, जो भी आपको दिया जाएगा तो आपको ये ध्यान देना है कि वन वन फंक्शन पूछा है तो वन वन में हमें सेकंड वाले की वैल्यू क्या करनी है, देखनी है, वो बड़ी होगी तो हम यहाँ पे पुट करेंगे, जो रिजल्ट आएगा वही वन वन फंक्शन आएगा, ठीक है। चलिए जी, इसके बाद यदि फंक्शन ऑन टू दिया हो तब क्या होगा, number of onto function, number of onto function, sorry, number of onto function, number of onto function. तो number of onto function क्या आएगा, number of onto function होता है m की पावर n, m की पावर n माइनस m। आपको याद रखना है n की m की पावर n माइनस m, ठीक है। तो ये, ये वैल्यू किसकी है, हाँ जी n की, अच्छा हाँ यहाँ, यहाँ पे सॉरी ये हो गया, ये उल्टा हो गया, ये n की पावर m माइनस एन जो बाद में होगा उसको हम n बोलेंगे, मतलब जो b वाला होगा, b वाले नंबर का जो नंबर पहले आएगा n, n की पावर m माइनस एन होगा। बात क्लियर? चलिए जी, ये तो हमने बताया तब जब ये मतलब, अ, a और b अलग-अलग होगा। कभी-कभी पूछ लेता है कि मतलब उसी सेट में, ठीक है, जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है उसी सेट में, जैसे ए का ए में ही आपको ऑन टू फंक्शन निकालना है, तो वहां पे number of onto function होगा, onto function, Number of onto function हो जाएगा एन फैक्टोरियल। बात समझ आई क्या? N factorial number of onto function, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए ये सब चीजें हमने आपको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया, इसमें से आपको कम से कम दो क्वेश्चन मिलने तय है, ठीक है। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था ये। अब यहाँ पे आप देखिएगा ये क्वेश्चन है नंबर ऑफ और onto function to the set इतना, ठीक है, टू इटसेल्फ। यदि हम इसको ए माने तो ऑर्डर ऑफ ए कितना दिया, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा लेट, लेट ए इक्वल क्या है वन टू थ्री फोर फाइव। तो यहाँ पे ऑर्डर ऑफ ए इक्वल कितना है वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे फाइव है। हमें पता है कि यदि order of A equal N हो, यदि order of A equal N हो तो number of onto function होते हैं एन फैक्टोरियल। तो यहाँ पे आ जाएगा है दस number of onto function to itself equal आएगा फाइव फैक्टोरियल। फाइव फैक्टोरियल कैसे निकाला जाता है? फाइव फोर थ्री टू वन, ठीक है। जब आप इसकी वैल्यू निकालोगे फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, ठीक है, चार पंजे बीस, बीस से तीन की मल्टीप्लाई करेंगे साठ, साठ से टू की मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ बीस, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी। बात क्लियर समझ आया? जो ये कंसेप्ट अभी समझाया ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the domain of the function, ठीक है। Six question, the domain, the domain of the function, of the function यानी कि एफ एक्स इक्वल दिया गया है log two x plus three upon में x square plus three x plus two, ठीक है। आपको इसका डोमेन निकालना है, ठीक है। डोमेन का मतलब होता है कि हमें x की वैल्यू वो पुट करनी है जिससे इसकी वैल्यू रियल नंबर आए। बात समझ आई? डोमेन का अर्थ होता है कि डोमेन में वो वैल्यू आएगी जो फंक्शन में रखने पर एक रियल वैल्यू दे। तो ये रियल वैल्यू कब देगा? एक तो जब देगा कि नीचे जीरो नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, रियल वैल्यू जब देगा जब ये वैल्यू नेगेटिव ना हो। तो रियल वैल्यू के लिए लॉग में कभी भी नेगेटिव नहीं आना चाहिए, मतलब ये नेगेटिव नहीं आना चाहिए। क्लियर? चलिए जी, जब ये नेगेटिव नहीं होगा तब एक तो रियल वैल्यू देगा या फिर नीचे जीरो नहीं होगा। तो जो नीचे इक्वेशन दिया गया है पहले हम उसको क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे जो भी पॉलिनोमियल दिया गया है, ठीक है। तो जब हम इसका सॉल्यूशन लिखेंगे, सॉल्यूशन में लिखना होगा by given, by given f x equal क्या होगा, log two x plus three upon x square plus three x plus two. तो आपको इसके फैक्टर करने हैं, तो ऊपर क्या रहेगा, x प्लस थ्री अपॉन, इसके हम फैक्टर करेंगे तो x square plus two x plus x plus two आएगा। यहाँ पे हमने कॉमन लिया, ऊपर सेम रहेगा, नीचे कॉमन लेने पर बन जाएगा एक्स प्लस टू और एक्स प्लस वन। जब हम इसके फैक्टर करेंगे, कैसे एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस टू, भाई यहाँ से इन दोनों से हमने एक्स कॉमन लिया, यहाँ से वन कॉमन आएगा, total x plus two common, क्या बचेगा एक्स प्लस वन। यही चीज हमने यहाँ पे रखी है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे देखिएगा, जो यहाँ पे x की वैल्यू जो भी हम रखेंगे ये वैल्यू जीरो नहीं होगी। तो जीरो कब कब होगी, एक तो x की वैल्यू जीरो होगी कब, जब x इक्वल माइनस टू होगा तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगी, ठीक है। और एक x इक्वल माइनस वन होगा तब भी ये वैल्यू जीरो हो जाएगी। बात क्लियर? चलिए, यानी कि जो भी ऊपर वाली वैल्यू हम यहाँ पे, हमें यहाँ पे समझ आया कि जो भी हम ऊपर वैल्यू सेलेक्ट करेंगे उनमें से माइनस टू और माइनस वन नहीं होनी चाहिए। बात क्लियर? चलिए जी, दूसरी बात, यहाँ पे वैल्यू जीरो से बड़ी होनी चाहिए, नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो डोमेन होगा, डोमेन इक्वल क्या आएगा, देखो यहाँ पे आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे यदि आपने माइनस टू रखा तो प्लस टू इक्वल क्या हो जाएगा, जीरो। जीरो हम रख सकते हैं, लेकिन यदि मैंने माइनस टू से छोटा कुछ भी रखा, माइनस थ्री रखा, मान लिया minus something minus two point nine one रखा, तो प्लस टू करेंगे माइनस जीरो पॉइंट नाइन वन आएगा, मतलब ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए, तभी ये डिफाइन होगा। लॉग में नेगेटिव वैल्यू डिफाइन नहीं होती। चलिए, तो सीधी सी बात है, यहाँ पे माइनस टू से बड़ी वैल्यू रखी जाएगी, माइनस टू भी रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्लोज इंटरवल लगाया, इसके बाद कहां तक जाएगा, इन्फिनिटी तक जाएगा। भाई माइनस टू से लेके इन्फिनिटी तक आप कहीं तक भी वैल्यू रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए जी, हाँ जी, माइनस टू से लेके कहीं तक इन्फिनिटी तक कहीं तक भी रख लीजिए। बात क्लियर यहां तक? चलिए जी, हाँ हाँ जी, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिएगा, लेकिन हमें यहाँ पे इसमें तो माइनस वन भी आएगा, इसके इधर माइनस वन भी आएगा, माइनस टू भी आएगा, तो हमें यहाँ पे ये दोनों वैल्यू नहीं रखनी। जब ये दोनों वैल्यू नहीं रखनी तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, जो क्लोज इंटरवल होगा टू से लेके इन्फिनिटी तक, लेकिन इसमें से वैल्यू निकालनी पड़ेगी माइनस टू और माइनस वन। भाई जो भी ये वैल्यू आएगी उसमें से हमें ये वैल्यू निकालनी पड़ेगी। देखो इधर मैंने ब्रैकेट लगाया, इधर यहाँ पे ये ब्रैकेट लगाया, सॉरी यहाँ पे ये ओपन इंटरवल लगेगा, इसको बोला जाता है इंटरवल, इसको बोला जाता है सेट। यहाँ पे आप इंटरवल नहीं लगा सकते क्योंकि आपको केवल ये दो पर्टिकुलर वैल्यू निकालनी है। बात समझ आई? चलिए जी, तो यहाँ पे डोमेन क्या आएगा, टू। अच्छा हाँ सॉरी एक सेकंड, यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री आएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे थ्री है, मैंने यहाँ पे टू ले लिया, थोड़ा सा एक कंफ्यूजन हो गया, मतलब थोड़ा सा यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया, तो ये यहाँ पे थ्री आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री, तो इसका आंसर कितना आएगा, थ्री। बात क्लियर? चलिए जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, question number seven, question number seven. चलिए जी, क्वेश्चन नंबर सेवन दिया गया है, the function f x, the function f such that R to R is defined, is defined by f x equal x square plus x, then the value of f is, मतलब आपको ये बताना है कि f जो है ये वन वन है, ऑन टू है, क्या है, ठीक है। अब देखिएगा जब हमें ये one one on to proof करना होता है तो क्या करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप डिस्कस द एफ, यहाँ पे दिया गया है डिस्कस, डिस्कस टू एफ, ठीक है, एफ को डिस्कस करना है। चलिए जी, हमें ये बताना है कि एफ वन वन है, ऑन टू है, क्या है, ठीक है। तो देखिए जब आप इसका सॉल्यूशन करोगे वहां पे आप क्या करोगे, let x one and x two belongs to R. इससे पहले आपको लिख लेना है by given f such that R to R, ठीक है। तो f x one x two हमने आर में लेट किया, सच दैट इस प्रकार से माना जो एफ वन एक्स है ये इक्वल होगा एफ टू एक्स के। जब ये इक्वल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, f one x equal f two x के। तो मतलब यहाँ पे एक्स वन का square plus x two equal x, sorry x one x two का स्क्वायर प्लस एक्स टू, अब आप यहाँ पे देखोगे कि हम यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि x1 one equal x two के, ठीक है, मतलब हम यहाँ से किसी भी तरीके से ये प्रूफ नहीं कर सकते कि ये दोनों इक्वल हो गए। जब ये इक्वल नहीं है तो इसका मतलब होता है कि f is not one one, ठीक है, तो f वन वन नहीं होगा। बात क्लियर। अब जब हम इसको ऑन टू देखेंगे, यहाँ पे देखेगा जब हम ऑन टू लिखेंगे तो ऑन टू में देखना होता है let y belongs to R, ये एलिमेंट लेना होता है कोडोमेन में, मतलब इसमें, ठीक है। तो let such that x square plus x equal y, यहां से आपको x की वैल्यू निकालनी है, तो x square plus x minus y equal zero, this is a constant, as a constant लेके चलना है, तो x इक्वल आ जाएगा minus one plus minus root b square minus four a c upon two, ठीक है। यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, x square minus b plus minus root a square minus four a c upon two, ठीक है, ये इसका रूट का फॉर्मूला होता है। तो आप यहां से देखोगे ये वैल्यू क्या है, नेगेटिव, मतलब इमेजिनरी वैल्यू, तो this implies x is imaginary, imaginary value. जब x इज इमेजिनरी है तो ये आर में नहीं होगा, तो इसका मतलब होगा कि x does not belongs to R, thus y belongs to R, then there exist any x does not belongs to R। इसका मतलब होगा f is not on to, क्या ऑन टू, मतलब ना तो f वन वन है और ना ही f ऑन टू है। बात क्लियर। तो यहां से हमने, यहां से आपका जो आंसर आएगा f के बारे में जो डिस्कस किया आपने वो क्या है, ना तो f वन वन है और ना ही f ऑन टू है। बात क्लियर। चलिए जी, चलिए आज इस क्लास में इतना ही, बाकी क्वेश्चन हम बाकी आगे की क्लासों में करेंगे, ठीक है। इसको हमें तीन चार टॉपिक में करना पड़ेगा, तीन, तीन चार लेक्चर में करना पड़ेगा। देखो हमें यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव मेथड से समझना है, तो डिस्क्रिप्टिव मेथड से यदि हम समझेंगे तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा नंबर ऑफ क्वेश्चन को, सॉरी क्वेश्चंस को हमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। इसी तरीके से हमें जो मेंस पेपर होगा उसमें इसी तरह से डिस्कस करके लिखना है, ठीक है। चलिए जी, आज के इस लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। यदि आपको हमारा ये प्रयास जैसा हमने किया, यदि आपको ये प्रयास अच्छा लगा, ये क्वेश्चन डिस्कशन अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। देखते रहिए Elite Academy.